ओम नवस्ते जी, आज मैं आप सबको जिस वययाम के बारे में बताने वाला हूँ, इस वययाम का उलेख भारत के शास्त्रों में है, जो भारत की वययाम पदत्ती की पुस्त के हुई, उसमें इस वययाम का उलेख है, मंगाल के एक बहुत बड़े बलवान पुर्ष हुए भीम लगाते थे अब जो दो वैयाम में आपको बताने वाला हूँ अगर आप ये दो वैयाम हर रोज लगाते हो तो आपके शरीर में दीरे दीरे पावर आती चली जाएगी और जब आपके ये दो वैयाम बढ़ते चले जाएंगे मतलब इनका समय जब बढ़ता चला जाएगा तो आपके शरीरी में पूरा दिन आग और जान रहनी शुरू हो जाएगी सबसे पहला वह याम देखो आपको लोवर या फिर पैंट नहीं पहननी छोटा कपड़ा पहनना है जैसे की निकर अब हातों को आगे करके ऐसे अपनी बुजाओं को सीधा कर लो और ऐसे मुठी को टाइट बंद करके सबसे पहले 5-10 बार लंबी गहरी सांस लो और छोड़ो धीरे-धीरे सांस लेनी है और छोड़नी है नाक से टांगे जादा खुली हुई ना हो पैरों के बीच में सिर्फ दो हातों जितना गैप हो अब अच्छे से नाक से सांस इकठा कर लो छाती में बढ़ लो और एडियो को उठा कर इस परकार जैसे आप देख रहे हो वीडियो में जितने धीरे हो सके उतनी धीरे-धीरे नीचे आना है बैलेंस बनाने की कोशिश करनी है कम से कम 20 से 30 सेकंड लगाओ नीचे आने में और सांस बरकर रखनी है अच्छे से नीचे आओ धीरे-धीरे और नीचे इस परकार आकर रुक जाओ कम से कम 5 सेगेंड के लिए फिर धीरे धीरे उपर जाओ जीतना धीरे हो सके उतना धीरे धीरे उपर जाना है आपकी टांगो पर भी प्रेशर आएगा और सांस भी आपकी थोड़ी घूटेगा आपका दम भी घूटेगा अब उपर आकर सांस छोड़ दो यह एक दंड लगान हो तो उक सीजन आपकी टांगों में जाकर आपकी टांगों की मसल्स को मजबूत बनाती है एनरजी देती है अब जैसे जैसे आप इस दंड का समय बढ़ाओगे जैसे कि आपने आज ये एक दंड 40 सेकेंड में लगाया और एक हफते बाद आपने और धीरे-धीरे करके एक दं सबसे पहले अपने पूरे श्रीर पर तेल की मालिश कर लो उपर के श्रीर पर तेल की मालिश करने के बाद आपको ये मुगदल लेना है ये लगबग 6-7 किलो का है 12-15 तक का मिल जाएगा बढ़िया आपको ओन लाइन देख लेना उसके बाद एक हाथ से ऐसे उठाकर आपक लगाने हैं उसके बाद आप दूसरे हाथ से लगाओ इस परकार जब आप मुगदल को लगाओगे तो आपके उपर की बोडी में लचक आनी शुरूआ जाएगी आपकी जो कमर की मसला हो मजबूत होगी आपकी बुजाएं इतनी मजबूत हो जाएगी आप सोच भी नहीं सकत और जब उपर की बोडी में आपके लचक आएगी तो आपके अंदर एनरजी अधिक रहेगी मतलब की जिस इनसान के शरीर में लचक होती है तो उसका वो इनसान मतलब पूरा दिन जितना मर्जी उससे काम करा लो वो थरकता नहीं अब पहले लोग ये मुगदल का खूब करते थे क्योंकि मुगदल के वरकाउट से जो लचक आती है शरीर में हमारी नसे खुल जाती है मजबूत बनती है ठीक है ना लचक आती है उपर की बोडी में तो उससे पूरा पूरा दिन एनरजी रहती है शरीर में बढ़िया आग रहती है और अगर और बल उठे ना फिर उससे आप वरकाउट करो दो हातों से जो मुगदल भारी मुगदल लेकर वरकाउट करते है ना उससे आपकी पूरी बोडी पर ताकत आएगी दो हातों से जब आप भारी मुगदल उठाओगे और एक मुगदल को गुमाओगे तो इतना जोर आएगा आएग पर आपकी पूरी बोड़ी पर कि आपकी बोड़ी में पूरा दिन आग रहनी शुरू हो जाएगी तागतानी शुरू हो जाएगी तो बस ये दो वैयाम अगर आप नियम के साथ लगाते हो हर रोज और इनके बाद बढ़ियाब अदाम रगड़ा बना कर पीते हो विरे अच्छा करते हो पर नायम के साथ ही दो भाई हम लगाओगे तो आग भी रहेगी श्रीर में एनर्जी भी रहेगी जान रहेगी इस टैमिना तो भर पूर भर भर के होगा तो अगली वीडियो के इस पर चाही मुझे कमेंट करें धन्यवाज जहिंच यह भारत राम राम जी हर हर मादेव